तो बच्चों आज से आपका नया टॉपिक स्टार्ट हो रहा है class 11 का स्ट्रेट लाइन। इसमें हम पहले कुछ बेसिक बातें करेंगे स्ट्रेट लाइन में और देन हम लोग चैप्टर की तरफ प्रोसीड करेंगे। सबसे पहले स्ट्रेट लाइन की डेफिनेशन जानते हैं, क्या होती है स्ट्रेट लाइन। अगर मैं दो पॉइंट लूँ बेटा, ए पॉइंट है, बी पॉइंट है, ठीक है ना, इन दो पॉइंट को ज्वाइन करने वाली एक स्ट्रेट लाइन ही हो सकती है, ठीक है। मैं इस पॉइंट का नाम दे रहा हूँ X one Y one and ये पॉइंट है एक्स टू वाई टू, ठीक है ना, यहाँ कॉमा लगा दे रहे हैं। तो स्ट्रेट लाइन बेसिकली क्या है, it is a one D figure. Straight line is a one D figure figure having length only, length length only means इसके पास कोई विड्थ नहीं होती है, ठीक है ना, नो विड्थ। जैसे कि बेटा ये हमारे पास लाइन है, ठीक है ना, ये लाइन है तो इसके पास सिर्फ लेंथ है। या यूँ भी मैं बोल सकता हूँ स्ट्रेट लाइन को कि दो पॉइंट ऐसे हैं जो अपोजिट डायरेक्शन में बढ़ रहे हैं इनफाइनाइट डायरेक्शन की तरफ अपोजिट में, और उनको ज्वाइन करने वाली एक स्ट्रेट लाइन है। और स्ट्रेट लाइन के पास सिर्फ और सिर्फ लेंथ हो सकती है, डायरेक्शन लेंथ होगी, विड्थ नहीं होगी। क्लियर। तो अब स्ट्रेट लाइन पढ़ते समय हम लोग इसके इक्वेशन के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन इक्वेशन पढ़ने के लिए हमें कुछ पहले की चीज़ें आनी चाहिए, जैसे कोऑर्डिनेट सिस्टम हो गया कि कोई पॉइंट आपको दिया जाएगा वो किस कोऑर्डिनेट में लाई करेगा, और दो पॉइंट को जोड़ने वाली लाइन जो होगी, ऐड करने वाली लाइन जो होगी, उनका स्लोप क्या होगा। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि स्लोप क्या है स्ट्रेट लाइन। जैसे हमारे पास बेटा ये कोऑर्डिनेट सिस्टम है, क्लियर। तो इसमें एक कोई लाइन है, सपोज करता हूँ मैं कि ए पॉइंट और ये बी पॉइंट, इसका कोऑर्डिनेट है X one comma Y one और ये पॉइंट है आपके पास X two comma Y two. इस लाइन को अगर मैं यहाँ से ज्वाइन करूँ एक्सिस पर, तो ये लाइन एक्स की पॉजिटिव डायरेक्शन के साथ, ये लाइन एक्स की पॉजिटिव डायरेक्शन के साथ कुछ कुछ एंगल बनाती है, ठीक है ना, उसको हम लोग थीटा बोलते हैं। तो ये हमारे पास जो एंगल है उसको अगर हम टेन के साथ ले लेते हैं, स्लोप की बात कर रहा हूँ, ठीक है, ये जो एंगल बन रहा है इसको हम लोग टेन के साथ लेते हैं, टेन थीटा, ठीक है ना। तो यहाँ से जो वैल्यूज़ निकल के आती हैं इसको हम लोग क्या बोलते थे बेटा, स्लोप बोलते हैं, ठीक है ना, स्लोप ऑफ लाइन।
स्लोप ऑफ लाइन है ये। अब इसको बेसिकली हम लोग थोड़ा सा अच्छे से समझते हैं कि एक्चुअल में स्लोप क्या है। स्लोप का मतलब होता है कि जैसे कि आप ये लाइन पिक कर रहे हैं, मान लेता हूँ कि ये आपके पास एक लाइन है, ये लाइन है बनी हुई है, इस लाइन को अगर मैं x की डायरेक्शन में बढ़ रहा हूँ, इस लाइन की तरफ मैं देख रहा हूँ कि x की डायरेक्शन में जाने पर आप y axis में कितना ऊपर जा रहे हैं, और इन दोनों के बीच जो हमारे पास एंगल बन रहा है उसी के बारे में स्लोप है। क्योंकि बेटा अगर x की डायरेक्शन में आप मान लो कि आप इतना गए और y की डायरेक्शन में इतना गए हो, इसका मतलब क्या है कि आप काफ़ी ज़्यादा इंक्लाइंड प्लेन पर हो, मतलब आप ऊपर जाते हुए प्लेन पर हो। क्लियर ना? अगर मैं बात करूं, ये एक लाइन लेता हूं, सपोज करो ये एक लाइन है, ठीक है ना, इसमें आपको दिखेगा कि आपने x की डायरेक्शन में अगर थोड़ा सा प्रोसीड किया तो y की डायरेक्शन में आपको बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा हाइट मिल जाएगी, तो यहाँ पर एंगल आपको ज़्यादा मिलेगा। इसका मतलब बेसिकली स्लोप क्या है कि स्लोप मतलब होता है कि आप दो एक्सिस में डायरेक्शन, दो एक्सिस में डिफरेंस देख रहे हैं कि आप एक्स एक्सिस में कितना चलने पर वाई एक्सिस में कितना चेंजमेंट देख पा रहे हैं, ठीक है ना, कि एक्स एक्सिस में आप मूव कर रहे हैं और उस मूवमेंट के दौरान आप वाई एक्सिस में कितनी डिस्टेंस ट्रेवल कर रहे हैं, उसी का जो डिफरेंस, उसी का जो रेशियो है, ठीक है ना, उसी का जो रेशियो आ रहा है, मतलब Y axis movement with respect to X axis, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, स्लोप बोलते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर बोला जाता है बेटा कि अगर मैं स्लोप निकाल रहा हूँ किसी लाइन का, सपोज करता हूँ कि यहाँ पर मैंने कोई पॉइंट पिक किया और यहाँ पर कोई पॉइंट पिक किया, ये मेरे पास एक ए पॉइंट है जिसका कोऑर्डिनेट है एक्स वन वाई वन, और यहाँ पर कोई पॉइंट है B X two comma Y two. तो अगर मैं slope of A B line बोलूँगा तो slope of A B line is given by y2 minus y1 upon x2 minus x1। इसको आप इस तरीके से समझेंगे बेटा, जैसे मैं स्लोप के लिए भी बता रहा था, एंगल देखता हूँ तो यहाँ पर मैं लिखूंगा स्लोप, मतलब यहाँ पर आप थीटा एंगल बना हुआ है तो उसको मैं tan theta ले लेता हूँ। tan theta मतलब होता है बेटा परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो यहाँ पर एक ट्रायंगल ड्रा करो आप, यहाँ पर आपने एक ट्रायंगल ड्रा किया, आप अगर इस पॉइंट को देखेंगे, ये मेरे पास क्या है, ये इतना आपके पास है वाई वन, ठीक है, और ये इतना आपके पास क्या है, ये ये पूरा आपके पास कितना है, वाई टू है। तो अगर आप सिर्फ इतने पोर्शन की बात करेंगे, बी, इसको नाम दे रहा हूँ सी पॉइंट, ठीक है ना। तो आप जब बी सी को लिखेंगे, B C is equal to, तो क्या हो जाएगा Y two minus Y one. वैसे ही यहाँ पर ये जो डिस्टेंस है, ये जो पूरी डिस्टेंस है वो कितनी है आपके पास, एक्स टू है, जबकि आपके पास जो ए वाले पॉइंट के लिए है वो कितना है, एक्स वन। सो आप अगर इसको लिखना चाहेंगे ए सी, ठीक है ना, ए सी, तो इसको लिखा जाएगा X two minus X one. तो यहाँ पर मैं अगर, अगर मैं tan theta equal to perpendicular upon base कर रहा हूँ तो ट्रायंगल ए बी सी के लिए क्या होगा, perpendicular means B C upon A C. B C की वैल्यू क्या होगी, बी सी की वैल्यू है आपके पास Y two minus Y one upon X two minus X one. तो इस तरीके से स्लोप हमारे पास निकल के आता है m is equal to tan theta is equal to Y two minus Y one upon X two minus X one. Next line पर हम इसके बारे में बात करते हैं कि अगर आपको दो पॉइंट मिल जाते हैं ए और यहाँ पर आपको बी, इसका कोऑर्डिनेट सिस्टम है X one comma Y one X two comma Y two. तो slope of A B line, slope of A B line is given by m is equal to tan theta y2 minus y1 upon x2 minus x1, या इसी को मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ x1 minus x2 upon y1 minus y2, क्योंकि माइनस साइन कॉमन लेकर कैंसिल करके यही मिलेगा आपको। जहाँ पर थीटा जो है, ये जो थीटा है वह angle, angle made by line with the x axis in, यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ पॉजिटिव एक्स एक्सिस, ठीक है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ। और कौन सी डायरेक्शन होनी चाहिए वो, यहाँ पर जो direction in anti clockwise, anti clockwise direction, ठीक है ना, इन एंटी क्लॉकवाइज मतलब जैसे कि हमने यहाँ पर लाइन ली है, ये है, और यहाँ पर इस लाइन एल ने पॉजिटिव एक्स के साथ जो एंगल बनाया है, हमें एंटी क्लॉकवाइज जाके मेजर करना होगा। क्लियर ना। ये मेरे पास ये थीटा हमारे पास इंक्लिनेशन भी होता है, इसको हम लोग बोल सकते हैं इंक्लाइनेशन भी है ये, ठीक है ना, इसको हम लोग इंक्लाइनेशन भी बोल सकते हैं। तो ये स्लोप हो जाएगा। देन स्लोप जानने के बाद हम लोग, अ, लाइन के बारे, लाइन के फॉर्म के बारे में पढ़ते हैं। तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ topic different form of line. अब बेटा अच्छा स्लोप के बारे में जैसे मैं मान लेता हूँ, मैं कुछ क्वेश्चन करा दे रहा हूँ यहाँ पर कि स्लोप के बेसिस पर, ठीक है ना। Question, find the slope of line, line joining two point A four comma five, B minus one comma two. So slope of A B line, ठीक है ना, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ solution. So slope of A B line is given by, इसको बेटा मैं मैं लेट कर रहा हूँ यहाँ पर, इसको एक्स वन वाई वन, ये हमारे पास है एक्स टू वाई टू, ठीक है ना। तो slope of A B line हो जाएगा M is equal to Y two minus Y one upon X two minus X one. So Y two की वैल्यू आपके पास कितनी है, टू है, माइनस वाई वन की वैल्यू कितनी है, फाइव, अपॉन एक्स टू कितना है, minus one minus four, so that is minus three upon minus five, M is equal to three upon five, ठीक है। ये हमारे पास स्लोप आ गया। अब अगर आपको इंक्लाइनेशन पूछा गया हो, ठीक है ना, तो आप कैसे निकालेंगे, आगे देखते हैं। जैसे मान लेता हूँ ये एंगल पूछा गया हो आपसे, ठीक है ना, फॉर एंगल, तो मैं यहाँ लिखूंगा m is equal to three by five. उसी सेम क्वेश्चन में मैं एंगल की बात कर रहा हूँ, m is equal to three by five आ गया, तो मैं जानता हूँ एम इज इक्वल टू क्या होता है बेटा, tan theta. Tan theta is equal to three upon five, so theta is equal to हो जाएगा tan inverse three upon five. अगर यहाँ पर आपको ये कोई पर्टिकुलर वैल्यू मिली होती है, आप जो वैल्यू जानते हैं tan थीटा के बारे में, जैसे one, one by root three, root three, infinity, zero, तो आप कोई पर्टिकुलर एंगल बता सकते थे। लेकिन अभी कोई ऐसी डिफाइंड वैल्यू नहीं आई है कि जो आपको पता हो, ठीक है, नॉन वैल्यू ऑलरेडी नहीं है, इस वजह से इसको इनवर्स के फॉर्म में हम रहने देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे स्लोप के बारे में कुछ पहले टर्म जान लेते हैं।
नोट, आई थिंक यहाँ पे आपको विजुअल नहीं होगा, बट यहाँ पे लिखते हैं नोट डाल करके, case 1, if m is positive, अगर m पॉजिटिव है, ठीक है ना, तो जो थीटा होगा, थीटा आपके पास कैसा होगा, एक्यूट होगा, ठीक है ना। जैसे यहाँ पर बेटा समझो, ये लाइन है, आप कैसी भी लाइन बनाओ यहाँ पर, चाहे ये लाइन हो गई या ये लाइन हो गई, ठीक है, या, या ये लाइन हो गई, कैसी भी लाइन है, जो भी एंगल बन रहा है, आप चाहे जो भी एंगल लो, थीटा है, अल्फा है, ये बीटा है, अगर आपके पास स्लोप पॉजिटिव है किसी का तो आप यही बोलेंगे जो उसका इंक्लिनेशन हो रहा होगा, जो आप उसका एंगल बन रहा होगा पॉजिटिव एक्सिस के साथ, वो एक्यूट एंगल रहा होगा, मतलब less than 90, means theta less than क्या रहा होगा, 90 डिग्री रहा होगा, ठीक है ना। Case two, case two, if theta greater than 90, ठीक है ना, अगर थीटा हमारे पास ग्रेटर देन 90 है, या यूँ बोल सकता हूँ, मैं थीटा की बात बात करता हूँ, पहले एम के लिए बात कर रहा था, if m less than 0 means negative है, क्लियर, तो उस केस में आपके पास जो थीटा होगा, थीटा वो ग्रेटर देन क्या रहा होगा, 90, मतलब क्या होगा, वो ऑब्ट्यूस होगा, ठीक है ना, ऑब्ट्यूस है वो। जैसे ये लाइन है, ये लाइन हो गई, ठीक है, ये बेटा एंगल कितना बन रहा है, ऑलमोस्ट आपको दिख रहा होगा 135 के आसपास, है ना, या ये मैं एंगल ले रहा हूँ तो ये एंगल कितना बन रहा होगा, लगभग आपको 120 दिख रहा होगा लगभग करके। तो मतलब क्या है कि ये ऑब्ट्यूस एंगल दिख रहा है, तो आप, क्योंकि हम लोग जो, जो स्लोप निकालते हैं बेटा m is equal to tan theta लेकर निकालते हैं, है ना, और अगर ये थीटा आपके पास सेकंड क्वाड्रेंट में पहुंच गया, सेकंड क्वाड्रेंट में, तो सेकंड क्वाड्रेंट में टेन कैसा होता है, निगेटिव हो जाता है। इस वजह से मैं बोल रहा हूँ कि स्लोप की वैल्यू यहाँ पर जो m की वैल्यू है वो लेस देन 0 आने लगेगी, क्योंकि tan थीटा आपके पास पहुंच जाएगा सेकंड क्वाड्रेंट में और tan थीटा की वैल्यू सेकंड में निगेटिव हो जाती है, और निगेटिव वैल्यू मतलब 0 से छोटी वैल्यू। वैसे यहाँ पर आप समझो कि अगर हमारे पास थीटा 90 से लेस देन है, इसका मतलब कि जो भी एंगल बन रहा होगा वो फर्स्ट क्वाड्रेंट के लिए बन रहा होगा, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में tan थीटा कैसा होता है, पॉजिटिव होता है। इस वजह से यहाँ पर हम क्या लिखा गया है, यहाँ पर हम क्या लिखा गया है, पॉजिटिव लिखा गया है, ठीक है।
इतनी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। ये हमारे लिए बहुत काम आएगा, इवन मैथ में ही नहीं, फिजिक्स में और केमिस्ट्री में भी। जब हम लोग ग्राफ बनाते हैं, फिजिकल केमिस्ट्री में ग्राफ बनाते हैं, फिजिक्स में बहुत सारे ग्राफ बनाते हैं, तो वहाँ पर आपको हेल्प मिलेगी इनकी। अब डिफरेंट फॉर्म ऑफ लाइन पढ़ते हैं बेटा। डिफरेंट फॉर्म ऑफ लाइन, सबसे पहला फॉर्म है line parallel to X axis. Line parallel to X axis. हमारे पास एक लाइन है, ये एक्स एक्सिस और ये वाई एक्सिस है। सपोज करता हूँ बेटा मेरे पास ये एक लाइन है, ठीक है, लाइन एल, और ये एक्स एक्सिस से एक्स एक्सिस से ए डिस्टेंस पर है। तो मैं क्या लिखूंगा कि इस पॉइंट पर लाई करने वाला जो भी पॉइंट होगा, इस पॉइंट पर, इस लाइन पर लाई करने वाला जो भी पॉइंट होगा, उन सभी के लिए जो वाई कोऑर्डिनेट है वो कितना है, ए है। और एक्स कोऑर्डिनेट कुछ भी नहीं कह सकते एक्स, एक्स के बारे में, क्योंकि एक्स के पैरेलल है, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पर जो लाइन लिखूंगा बेटा, वाई कोऑर्डिनेट हमेशा कितना है, ए, ठीक है। तो मैं इसको क्या लिखूंगा, equation of, equation of line is y is equal to a, ठीक है ना। तो इसको मैं इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, y minus a is equal to zero. अब सपोज करो अगर हमारे पास ये a की वैल्यू, ठीक है ना, अब वैसे अगर इस फॉर्म की बात करें, अगर मान लो ये हमने हमारे पास बना था, अगर मैं इसकी बात करूं, यहाँ बना दिया मैंने नीचे, ठीक है ना, ये आपके पास लाइन है, तो ये डिस्टेंस आपके पास कितना है, बोल देता हूँ ए। तो जो कोऑर्डिनेट सिस्टम में आप लिखोगे उसके लिए क्या लिखोगे, y is equal to, y is equal to आप बहुत ज़्यादा लिखोगे क्या, माइनस ए, तो y plus a is equal to zero हो जाएगा, ठीक है ना। इस तरीके से आप जो भी कोऑर्डिनेट यहाँ पे जो भी वैल्यू रही होगी इसको आप y के नेगेटिव में आके लिखोगे। तो अब यहाँ पर देखो बेटा, अगर मैं कह रहा हूँ इस लाइन को, ये लाइन धीरे धीरे पास आती आते पास आते आते एक समय ऐसा आएगा कि जब ये लाइन आके इसी एक्सिस पर, एक्स एक्सिस पर ही लाई कर जाएगी। उस समय आपके पास जो ए की वैल्यू हो जाएगी ए, वो कितना हो जाएगा, लगभग अप्रॉक्सीमेटली क्या, ज़ीरो हो जाएगा। तो उस कंडीशन के लिए मैं बोलूँगा कि ये कितना हो जाएगा, y माइनस मतलब y is equal to zero. और जब ये लाइन इस एक्सिस पर लाई कर जाएगी तो उसी को क्या बोलते हैं, एक्स एक्सिस। सो मैं बोल सकता हूँ यहाँ पर, यहाँ पे लिख रहा हूँ if a is equal to zero then equation of line, equation of line become y is equal to zero, और इसी को बोलते हैं क्या, एक्स एक्सिस। यही हमारे पास क्या है, इक्वेशन ऑफ एक्स एक्सिस। तो यहाँ पे लिख देता हूँ नोट डाल करके, equation of x axis is y is equal to zero. Clear? Now तो ये हमारे पास बेटा लाइन जो हो गई वो पैरेलल टू एक्स एक्सिस है। अब मैं लेता हूँ यहाँ पे line, equation of line parallel to y axis. ये कोऑर्डिनेट है x axis, Y axis. Y के पैरेलल मैंने एक लाइन ड्रॉ की, ये मेरे पास बेटा एक डॉटेड लाइन है मान लेता हूँ, और ये कितनी डिस्टेंस पर है, ये डिस्टेंस यहाँ पर जो है वो डिस्टेंस मान लेता हूँ बेटा बी, ठीक है ना। तो y के पैरेलल अगर लाइन है, चाहे जिस फॉर्मेट में, अगर इधर है तो बेटा प्लस बी और इस साइड है तो क्या है अपोजिट में माइनस बी हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं इक्वेशन ऑफ लाइन लिखूंगा, equation of line y is equal to plus b, ठीक है ना। यहाँ पर फॉर निगेटिव, अगर मैं यहाँ पे आपको दो अलग-अलग पार्ट में बताऊंगा, ठीक है। अगर ये हमारे पास है इस तरीके से है, इधर की तरफ है ये लाइन, ठीक है, तो आप उसको क्या लिखेंगे, माइनस बी लिख देंगे और कुछ नहीं। यहाँ के लिए क्या हो जाएगा, y is equal to y is equal to minus b हो जाएगा ये, ठीक बेटा। अब वही फार वही बात यहाँ पे फिर से आती है कि अगर हमारे पास जो दोनों के बीच में, मतलब y axis और लाइन के बीच में जो डिस्टेंस है वो कितनी थी, b थी। अगर वो b distance को मैं कम करते करते एक समय ऐसा कर दूं कि b की वैल्यू ज़ीरो कर दूं, तो ये जो गिवन लाइन है, जो डॉटेड लाइन है, वो किस जगह पर जाके कोइंसिडेंस कोइंसाइड करेगी, ये लाइन जो होगी डॉटेड लाइन वो y axis पर ही जाके कोइंसाइड कर जाएगी। तो उस कंडीशन में बोलूँगा कि ये जो रिप्रेजेंटेड लाइन है, ये जो इक्वेशन मैं लिख रहा हूँ वही इक्वेशन बन जाएगी किसके लिए, y axis के लिए। तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ कि if b approx equal to zero, या मैं यहाँ पे लिखूँ b tend to zero, इस, इसका मतलब होता है टेन टू का मतलब होता है कि बेटा कोई भी चीज़ जो है वो टेंड कर रही है, ठीक है, जीरो की तरफ अप्रोच कर रही है, ऑलमोस्ट जीरो नहीं है वो। टेंड करने का मतलब होता है कि जीरो की तरफ अप्रोच कर रही है, ऑलमोस्ट जीरो होने वाली है वो। तो b की वैल्यू को मैं अगर जीरो की तरफ बोल दूं, ठीक है ना, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, y is equal to zero. Tend का मतलब क्या है यहाँ पे आप डायरेक्टली बोलो, ठीक है ना, तो ये हमारे पास हो जाएगा y is equal to zero, और ये आपके पास है इक्वेशन ऑफ y axis. ये पूछा जाता है बेटा आपके पास, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि x axis और y axis की इक्वेशंस क्या होंगी, ठीक है ना, उसको आप पैरेलल फॉर्म से ही निकाल सकते हैं बहुत आसानी से। नेक्स्ट फॉर्म है equation of line, equation of line if two point, two points of line are given, मतलब एक लाइन के दो पॉइंट गिवन हैं तो आप उस स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन कैसे फाइंड आउट करेंगे, ठीक है ना बेटा। तो हम यहाँ पे आपको समझा रहे हैं A x one comma y one और बी एक पॉइंट है x two comma y two, ठीक है। तो इन दोनों पॉइंट को ज्वाइन करने वाली लाइन के लिए मैं इक्वेशन यहाँ पे लिखूंगा, equation of line, Equation of line is given by, बेटा यहाँ से y minus y one is equal to m x minus x one. आप इसको पहले पॉइंट स्लोप फॉर्म भी जान सकते हो, बट मैं यहाँ पे दो पॉइंट बता रहा हूँ, आगे आप इसको तुरंत समझ जाएंगे, ठीक है। M क्या है, स्लोप ऑफ लाइन है, स्लोप ऑफ लाइन है, ठीक है। अब स्लोप ऑफ लाइन आपको पहले ही बता चुका हूं मैं कि किस तरीके से स्लोप निकालते हैं। तो जो स्लोप होगी इस लाइन की, ए बी लाइन का जो स्लोप होगा, एम को मैं कैसे निकालूंगा, y two minus y one upon x two minus x one. So यहाँ पर मैं इसको लिख रहा हूँ y minus y one is equal to y two minus y one upon x two minus x one x minus x one. ये हमारे पास क्या हो जाएगा, इक्वेशन ऑफ लाइन। अब बहुत बार आपको डाउट ये होता है कि सर यहाँ पर तो y, यहाँ पर जो ये y है और ये x है, इसका क्या मतलब होता है। बेटा जब भी मैं स्ट्रेट लाइन या कोनिक सेक्शन पढ़ता हूँ या मैं कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़ता हूँ तो वहाँ पर x axis y axis ये अननोन होते हैं और ये हमेशा ही अननोन रहेंगे, ठीक है ना, क्योंकि यही वेरी करते रहते हैं अलग अलग पॉइंट के लिए। तो ये x और y हमेशा अननोन रहेगा। अब यहाँ पर जो x1 है, y1 है, x2 है, y2 है, उनकी वैल्यू आपको ढूंढनी होगी। तो जो जैसे आपको पॉइंट गिवन है, दो पॉइंट गिवन है, दोनों में से आप किसी को भी x1 y1 pick कर सकते हैं। कंडीशन ये है कि जिस कोऑर्डिनेट में से आपने x1 निकाला है उसी का आप y1 भी बोलोगे, ठीक है ना। आप ऐसा नहीं कि सर हमने यहाँ पर जो x1 और y1 pick किया, जैसे सपोज करते हैं, अभी मैं आपको क्वेश्चन में कराता हूँ। अब यहाँ पे दो कंडीशन हो सकती है बेटा, जैसे कि ये हमने लाइन लिखी, मैं इसी लाइन को एक तरीके से और भी बोल सकता हूँ, वो चाहे आप इस तरीके से देखो, कौन सा ये था थर्ड, और अब ये हो जाएगा fourth. Point slope form, equation of line of point slope form, point slope form means हमें ये पढ़ना है कि जिस लाइन का हमें इक्वेशन फाइंड आउट करना है उसका मुझे स्लोप पता है और उस पर एक पॉइंट पता है। सपोज करता हूँ मैं बेटा एक लाइन लेता हूँ ए, ठीक है ना, और ये बी, इस लाइन पर मुझे एक पॉइंट पता है जिसको मैं बोल रहा हूँ एक्स वन वाई वन, और इसका आपको स्लोप गिवन है, ठीक है ना, slope of line A B is M. तो आपका जो इक्वेशन हो जाएगा वो क्या होगा, Equation of line A B y minus y one, y minus y one is equal to, देखो बेटा यहाँ पर एक्स वन वाई वन आपके पास पिक्ड है पहले से ही, ये है एक्स वन वाई वन, तो वाई माइनस वाई वन, यहाँ पर आपको स्लोप गिवन था, आप स्लोप रख दोगे और फिर आप यहाँ रखोगे एक्स माइनस एक्स वन। तो यहाँ पर आपको सोचना नहीं पड़ा क्योंकि एक ही पॉइंट आपको मिला था एक्स वन वाई वन और एक इसका स्लोप पता था। तो ये बात हमेशा याद रखना कि अगर आपको स्लोप ना मिला होता तो इस लाइन को दो पॉइंट मिलते, और दो पॉइंट मिलते तो मैं स्लोप पहले पता कर लेता फिर लाके यहाँ पे रख लेता। तो जो जो इसके प्रीवियस फॉर्म था जिसमें मैंने लिखा था कि दो पॉइंट गिवन थे, तो क्या ये फॉर्म और वो फॉर्म अलग अलग नहीं है, दोनों में बस एक चीज़ का फ़र्क है कि वहाँ पर स्लोप की वैल्यू को निकालना पड़ेगा और यहाँ पे आपको स्लोप की वैल्यू मिलेगी। तो अब दोनों वैल्यू, दोनों चीज़ें सेम ही हैं।